नमस्कार, कैसे हैं आप? मणिपुर हिंसा पर सुप्रीम कोर्ट के संज्ञान के बाद देश में एक विरोध हुआ कि इस सुप्रीम कोर्ट को बंगाल क्यों नहीं सूझता। बंगाल में लगातार हिंसा हो रहा है और बंगाल पर सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान क्यों नहीं लिया। तो सवाल यह कि देश की जनता और बंगाल से बाहर के लोगों को बंगाल में ऐसा क्या दिखता है। दरअसल नब्बे के दशक तक देश के दूसरे हिस्सों में चुनावी हिंसा जिस तरह से होते थे, बंगाल में आज भी हो रहा। ऐसी हिंसा देश के किसी दूसरे स्टेट में नहीं होता। पंचायत चुनाव में 2023 के पंचायत चुनाव में भी आधिकारिक रूप से बावन लोगों की हत्या का मामला सामने आया। यह सब कुछ तब हुआ जब सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर ही केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स बंगाल में पंचायत चुनाव में भेजे गए। कोलकाता high court ने कहा यह बंगाल के लिए अपमानजनक स्थिति है कि बंगाल में पंचायत स्तर के चुनाव में भी इस कदर हिंसा होती है। तो आखिर बंगाल को लेकर इतनी बदनामी क्यों है? क्यों इतनी पीड़ा कोलकाता high court को हुई? जब पूरे देश भर में चुनावी हिंसा कमोबेश खत्म हो गए हैं तो सिर्फ बंगाल में ही ऐसा क्यों है? बंगाल का ऐसा चरित्र क्यों है? अक्सर कहा जाता है जब बंगाल में ऐसी हिंसा होती है तो कहा जाता है ये कला संस्कृति का प्रदेश है, या एक ऐसा प्रदेश जहां से कला संस्कृति साहित्य ने हिचकोरे मारे। ये वीरांगनाओं का प्रदेश है, ये सुभाष बाबू का प्रदेश है, ये खुदीराम बोस का प्रदेश है, ये ईश्वरचंद विद्यासागर का प्रदेश है, ये आधुनिक भारत के निर्माता राजा राम मोहन राय का प्रदेश है। राजा राम मोहन राय वो व्यक्ति जिन्होंने पुनरुत्थान किया भारत का। बंगाल पुनरुत्थान की भूमि है। बंगाल गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की भूमि है। बंगाल भारत की क्रांति की भूमि है। इतनी सब चीजें जब जिस बंगाल के लिए कही जाती है, उस बंगाल में ऐसा क्या हो गया जिस बंगाल ने देश को रास्ता दिखाया। 1911 तक भारत की राजधानी, बंगाल की राजधानी कोलकाता थी।
कोलकाता से भारत की राजधानी को अंग्रेज दिल्ली क्यों ले आए? क्योंकि अंग्रेजों को लगने लगा कि बंगाल में जो क्रांति हो रही है, बंगाल के जो क्रांतिकारी हैं, वो परेशानी की सबब कारण बन चुके हुए हैं। इसी भय से भारत की राजधानी दिल्ली लाई गई। तब भी बंगाल अव्वल था। खुदीराम बोस, सुभाष चंद्र बोस, इन सबने आजादी को थाम रखा था। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर जैसे लोग सामाजिक उत्थान, सामाजिक बदलाव की बात कर रहे थे। उस बंगाल में जो भद्रजनों की भूमि है, उस बंगाल को जिसके बारे में कहा जाता है कि देश जो आज सोचता है, बंगाल एक उससे पहले सोच चुका होता है। बंगाल जो आज सोच रहा है, देश कल सोचेगा, ऐसा भी कहा जाता है। उस बंगाल में हिंसा क्यों नहीं खत्म हुई? क्या इन सब चीजों के लिए सिर्फ ममता बनर्जी दोषी हैं? क्या ममता बनर्जी के खत्म हो जाने से बंगाल में हिंसा खत्म हो जाएगा? क्या ममता की सत्ता चली जाने से बंगाल में हिंसा का दौर खत्म हो जाएगा? क्या ममता के प्रति जो राष्ट्रवादियों का गुस्सा है, सनातनियों का गुस्सा है, वो गुस्सा खत्म हो जाएगा? या फिर बंगाल के उस चरित्र को भी थोड़ा समझना पड़ेगा। माओत्से तुंग ने कहा था कि सत्ता बंदूक की गोली से निकलती है। बंगाल ने बस माओत्से के उसी चरित्र को दरअसल अपना लिया है। केरल में भले ही वामपंथ की सरकार आजाद भारत में सबसे पहले आई, संतावन में केरल में और सड़सठ में बंगाल में दस्तक दी। इन दोनों राज्यों में हिंसा चरम पर रही, लेकिन बंगाल उन तमाम चीजों को क्रॉस कर गया। सड़सठ में सत्ता सचमुच बंदूक के गोली से आई। आजाद भारत में बंगाल, जिस बंगाल भारत के हिस्से में है, कमाल की बात यह है कि उसे पश्चिमी बंगाल कहा जाता है, जबकि यह पश्चिमी बंगाल इसलिए पश्चिम है कि भारत के पूरब में है, है ना। दरअसल पूर्वी बंगाल बांग्लादेश बन गया। 1905 में अंग्रेजों ने बंगाल को विभाजित किया और 2011 में बंगाल फिर से एकीकृत हो गया बंगालियों के इसी समर्पण के कारण। कमाल की बात यह है कि आजाद भारत में भी बंगाल का वर्चस्व रहा। सड़सठ में माओत्से तुंग से प्रभावित होकर बंगाल में वामपंथ की सरकार आई। पांच साल तक उत्पात मचा और फिर जोड़ तोड़ के साथ इंदिरा गांधी ने सिद्धार्थ शंकर राय को वहां पर मुख्यमंत्री बनाया। और सिद्धार्थ शंकर राय जब आए तो वामपंथियों ने जो सड़सठ से लेकर बहत्तर तक अत्याचार किया, उससे कई गुना अत्याचार बढ़ा दिया सिद्धार्थ शंकर रे ने और चुन चुन कर वामपंथियों पर अत्याचार हुए। फिर सतहत्तर में जब केंद्र में इंदिरा की सरकार गई तो उनकी इंदिरा गांधी के सिपह सालार थे, इमरजेंसी के सबसे बड़े कलाकार थे सिद्धार्थ शंकर राय, उनकी भी गद्दी गई और वामपंथ की सरकार सतहत्तर में काबिज हो गई और लगभग ढाई दशक तक बंगाल पर राज किया और बंगाल को पूरी तरह से छल्ली कर दिया। वो बंगाल जो साठ के दशक तक देश की आर्थिक स्थिति में अव्वल पे थी, वो बंगाल पीछे से फर्स्ट करने की कंडीशन में कैसे आ गया? बंगालियों ने इस पे सोचा ही नहीं। एक वक्त लोग कोलकाता में नौकरी करने जाते थे, पूरे देश से उसी ढंग से जैसे आज दिल्ली और मुंबई लोग जाते हैं। आज कोलकाता से लोग नौकरी की तलाश में देश के दूसरे हिस्से में जाते हैं। बंगाल पूरी तरह से तबाही के कगार पर है। वो बंगाल जिसने आज़ादी के दौर में बंकिम चंद्र चटर्जी के वंदे मातरम को गा करके आगे बढ़ा, वो बंगाल जिसको रविंद्रनाथ टैगोर ने जनगण मन दे करके आज़ाद भारत को आगे बढ़ाया, वो बंगाल जो राजा राम मोहन राय के समय में विधवा विवाह से लेकर के तमाम चीज़ों को खत्म किया, सामाजिक कुरीतियां जितनी हिंदू समाज में थी उसे निकाल फेंका। बंगाल जब ये चीज़ें सोच रहा था, देश के लिए ये असंभव दिख रहा था। आज बंगाल में जो कुछ भी हो रहा है उससे देखकर देश चौंक रहा है कि आखिर हिंसा का ये दौर क्यों है बंगाल में। नब्बे के दशक में जो चीजें भारत के दूसरे राज्य छोड़ चुके थे वो बंगाल में क्यों है। आज बंगाल की इकोनॉमी सबसे पिछले पायदान पे चौबीसवें नंबर पे चला गया है और इसके लिए कोलकाता जिसके पास हो, जिसके जो आर्थिक राजधानी कभी थी देश की, उस प्रांत की स्थिति है। वो भला मानुस जो खुद को सबसे अव्वल समझता है, जो अपनी खान पान अपनी संस्कृति को लेकर के इतराता है, वो कभी क्यों नहीं सोचता कि उसके राज्य में ही सिर्फ ये हिंसा क्यों है। कमाल की बात यह है कि ना नेशनल MEDIA को बंगाल की पीड़ा है, ना बंगाल की MEDIA को। मामला यह नहीं कि ममता बनर्जी वहां की सत्ता पर काबिज हैं। क्या ममता के हट जाने से वो सब चीज खत्म हो जाएगा जो ज्योति बसु और बुद्धदेव भट्टाचार्य के दौर में था? क्या वो चीजें, वो अत्याचार खत्म हो जाएगा जो बहत्तर से सतहत्तर के बीच सिद्धार्थ शंकर रे के दौर का अत्याचार था? क्या बंगाल का ये चरित्र हो गया है उस गौरवशाली बंगाल का?
बंगाल आज देश के लिए चिंतन का विषय होना चाहिए। जिस बंगाल के पास पत्रकारिता की इतनी शक्ति है, वो बंगाल उस सच को बाहर क्यों नहीं निकलने देता? नेशनल MEDIA को भी इस बंगाल में रुचि क्यों नहीं है? उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के उद्योग का सेंटर पॉइंट था बंगाल, आज खत्म हो चुका हुआ है। कोई भी उद्योगपति बिहार की तरह बंगाल में भी नहीं जाना चाहता, कोई उद्योग नहीं लगाना चाहता। नंदीग्राम में जिस ढंग से टाटा नैनो के साथ हुआ, उसके बाद कभी किसी उद्योगपति ने बंगाल में उद्योग लगाने को सोचा ही नहीं। तो क्या बंगाल बिहार से भी तेज रफ्तार में पीछे जाने के लिए परेशान है? और ना बंगालियों को इसकी सुध है, ना देश के दूसरे हिस्सों को। क्या सिर्फ ममता बनर्जी को गाली देने से, ममता बनर्जी को प्रताड़ित करने से समस्या का समाधान हो जाएगा? आखिर उस बंगाल में तुष्टिकरण क्यों हावी है? आज भी बंगाल की राजनीति के लिए तुष्टिकरण की क्यों जरूरत है, जिस बंगाल ने भारत के विभाजन पे चोट मारा था? बंगाल से ही शुरू हुआ था भारत के विभाजन की पीड़ा। डायरेक्ट एक्शन बंगाल से ही शुरू हुआ था। सोहरावर्दी जैसा जिहादी बंगाल का ही था, जिसने जिन्ना के इशारे पर बंगाल में हिंदुओं पर इस कदर अत्याचार किए। तो वो हिंदू बंगाली हिंदू ही थे। आज वो बंगाल इस बात को क्यों नहीं सोचता? बंगाल की पीड़ा जो सैंतालीस में थी, जिस दर्द से बंगाल सैंतालीस में उभरा था, वो दर्द, वो पीड़ा फिर से उसमें कराह रहा है बंगाल। और बंगाल को इस पीड़ा से निकालने की जिम्मेदारी पूरे देश की बनती है, और सिर्फ ममता को प्रताड़ित करने से इसका समाधान नहीं हो सकता। बंगाल की समस्या को समझने के लिए बंगाल के अंदर घुसना होगा, उसके चरित्र को समझना पड़ेगा। क्या वह बंगाल ने माओ त्से तुंग को अपना आदर्श मान लिया? जिस बंगाल के पास रविंद्रनाथ टैगोर, राजा राम मोहन राय, बंकिम चंद्र चटर्जी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जैसे अतीत हैं, वो माओ त्से तुंग के आदर्श पर जी रहा है। जब तक बंगाल माओ त्से तुंग को अपना आदर्श मानना नहीं छोड़ेगा, तब तक बंगाल इससे मुक्ति नहीं पा सकता। बहुत बहुत धन्यवाद।